salmankhan बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता और फिल्म निर्माता हैं। वो दुनिया में सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेताओं में से एक हैं। salmankhan भारतीय सिनेमा में सबसे अधिक व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक हैं। वो 2010 से लोकप्रिय रियलिटी शो बिग बॉस के होस्ट भी हैं। salmankhan का जन्म 27 दिसंबर 1965 को इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता सलीम खान एक स्क्रीन राइटर थे, जिन्होंने दीवार 1975, शोले 1975 और डॉन 1978 जैसी सुपरहिट फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी थी। उनकी सगी मां का नाम सुशीला चरक है। दिग्गज अभिनेत्री हेलेन सलमान की सौतेली मां हैं। अरबाज खान और सोहेल खान salmankhan के छोटे भाई हैं और उनकी दो छोटी बहनें भी हैं जिनका नाम अलवीरा। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा सिंधिया स्कूल, ग्वालियर से पूरी की और फिर उन्होंने अपनी इंटरमीडिएट की शिक्षा पूरी करने के लिए Saint Stanislaus high school, Bandra, Mumbai में दाखिला लिया। अपनी इंटरमीडिएट की शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के लिए मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन अभिनेता बनने की इच्छा के कारण उन्होंने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। salmankhan ने कभी शादी नहीं की, लेकिन उनके रिलेशनशिप मीडिया और उनके प्रशंसकों के लिए गहरी दिलचस्पी रहे हैं। 1999 में उन्होंने बॉलीवुड अभिनेत्री ऐश्वर्या राय को डेट करना शुरू किया था, लेकिन उनका रिश्ता 2001 में खत्म हो गया था। फिर उन्होंने अभिनेत्री कैटरीना कैफ को डेट किया। कैटरीना ने 2011 में एक साक्षात्कार में स्वीकार किया कि वह कई वर्षों से salmankhan के साथ रिलेशनशिप में थीं, लेकिन उनका रिश्ता दो। संगीता बिजलानी और सोमी अली भी salmankhan के साथ सीरियस रिलेशनशिप में थीं। 2012 से 2016 तक salmankhan रोमानियाई अभिनेत्री लुलिया वांटा के साथ रिलेशनशिप में थे। उन्होंने अपने करियर के शुरुआती दिनों में एक मॉडल के रूप में भी काम किया है। salmankhan ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल 1988 में एक फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जिसमें उन्होंने विक्की भंडारी की भूमिका निभाई थी। 1988 में उन्होंने रोमांटिक फिल्म मैंने प्यार किया में प्रेम चौधरी की मुख्य भूमिका निभाई थी, जो उस समय भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। उसके बाद उन्होंने सनम बेवफा, दिल तेरा आशिक, हम आपके हैं कौन, अंदाज अपना अपना, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, कुछ कुछ होता है, हम दिल दे चुके सनम, हर दिल जो प्यार करेगा, हम तुम्हारे हैं सनम, नहीं एंट्री, पार्टनर, दबंग, एक था टाइगर, किक, बजरंगी भाईजान, सुल्तान, भारत और दबंग तीन जैसी कई सुपरहिट फिल्मों में अभिनय किया।
उनकी 12 फिल्मों ने 100 करोड़ से अधिक की कमाई की है, जिनके नाम कुछ इस प्रकार हैं। वांटेड 2009, दबंग 2010, रेडी 2011, बॉडीगार्ड 2011, एक था टाइगर 2012, दबंग 2 2012, जय हो 2014, किक 2014, बजरंगी भाईजान 2015, सुल्तान 2016, ट्यूबलाइट 2017, टाइगर जिंदा है 2017। salmankhan अपने पिता की तरह ही एक लेखक बनना चाहते थे। उन्होंने वीर, बागी और चंद्रमुखी जैसी फिल्मों की स्क्रिप्ट भी लिखी है। उन्होंने डेजी ईरानी के अभिनय संस्थान से अभिनय सीखा है। फोर्ब्स इंडिया के अनुसार अगस्त 2017 में वो दुनिया में नौवें सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेता थे और भारत में सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेता थे। salmankhan ऋतिक रोशन और अर्जुन कपूर जैसे कुछ बॉलीवुड अभिनेताओं के लिए प्रेरणा रहे हैं। 2013 में उन्हें भारत का सबसे अधिक खोजा जाने वाला सेलिब्रिटी ऑनलाइन घोषित किया गया था। सितंबर 2015 में इंटरनेशनल बिजनेस टाइम्स ने उन्हें भारत में सबसे आकर्षक व्यक्तित्व।
28 सितंबर 2002 को salmankhan को मुंबई में एक बेकरी में अपनी कार के टकराने के बाद तेज गति से और लापरवाही से गाड़ी चलाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। हादसे में बेकरी के बाहर फुटपाथ पर सो रहे एक व्यक्ति की मौत हो गई और तीन अन्य घायल हो गए थे। मार्च 2002 में उनके ब्रेकअप के बाद ऐश्वर्या राय ने उन पर परेशान करने का आरोप लगाया था। ऐश्वर्या के माता-पिता ने उनके खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। 2008 में वो कैटरीना कैफ की बर्थडे पार्टी में शाहरुख खान के साथ बदसूरत लड़ाई में शामिल थे।